नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सबसे पहले आप सभी को मेरी तरफ से और pathfinder की पूरी टीम की तरफ से 2024 की बहुत बहुत मुबारकबाद। आशा करते हैं कि आपका ये साल पिछले सालों से और भी ज़्यादा बेहतर गुजरे। राइट, सो आप सभी को मालूम होगा कि India के द्वारा जो शुगर के एक्सपोर्ट्स हैं उनको काफ़ी लंबे अरसे से बैन किया हुआ है। इनफैक्ट ये वाला जो शुगर का एक्सपोर्ट था जो कि हमने एक लिमिटेड पीरियड के लिए बैन लगाया था, उस एक्सपोर्ट बैन को सरकार के द्वारा एक्सटेंड भी किया गया था। लेकिन अब जो है उसमें जो नई डेवलपमेंट सामने आ रही है वो ये आ रही है कि एक्सपोर्ट बैन तो एक तरफ, India की जो शुगर क्राइसिस है वो और भी ज़्यादा बिगड़ रही है और India जो कि दुनिया का नंबर वन प्रोड्यूसर माना जाता है शुगर का, उसको शायद से इस आने वाले साल में शायद से शुगर का जो इंपोर्ट है वो भी करना पड़ सकता है। आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे ये वाले जो नंबर्स हैं, जो यहाँ पर ये रेड कलर की लाइन है ये दिखाती है कि हमारी कंजम्पशन कितनी है और जो ब्लू कलर की लाइन है ये दिखाती है कि प्रोडक्शन कितनी है। तो यहाँ पर देखने को मिल रहा है जो फोरकास्ट सामने आ रहे हैं कि ये जो रेड कलर की लाइन है ये ब्लू कलर की लाइन को सरपास कर देगी and there will come a time जब India की जो कंजम्पशन है वो 30 मिलियन मैट्रिक टन्स पे पहुंच जाएगी, जो कि 2024-25 में होगा, एंड जो हमारी प्रोडक्शन है या फिर जो हमारी आउटपुट है वो 26.6 मिलियन टन्स पर ही रह जाएगी। ऐसा समय India ने आज से सेवन इयर्स पहले नोटिस किया था, जब ये वाला टाइम आप देख पाएंगे जब रेड लाइन जो है वो ब्लू लाइन के ऊपर चली गई थी एंड उस टाइम पे India के द्वारा शुगर के इंपोर्ट्स को किया गया था, because हमारी जो डोमेस्टिक डिमांड थी वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी हुई थी, लेकिन जो प्रोडक्शन थी वो उतनी नहीं बढ़ी हुई थी। इसी को लेकर कहा जा रहा है that India may need to import sugar in order to fulfil its domestic requirements. तो इसी पूरी डेवलपमेंट के बारे में बात करेंगे कि एग्जैक्टली ये जो सिचुएशन है ये कैसे पैदा हुई। एंड एक बड़ा इंटरेस्टिंग यहाँ पे चीज़ सामने आता है कि इवन दो हमने एक्सपोर्ट बैन लगाया हुआ था, लेकिन उसके बावजूद India ने पिछले दो महीनों में, दिसंबर में खबर आई थी कि हम केनिया को शायद से बीस हज़ार मिलियन टन का शुगर एक्सपोर्ट करेंगे और नेपाल को पच्चीस हज़ार के आसपास शुगर का एक्सपोर्ट करेंगे। So even though export ban लगाया हुआ था तो भारत के द्वारा ये वाले कदम यहाँ पे क्यों लिए गए थे, इनका भी जवाब हम लोग इस वीडियो में लेने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं या फिर हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए Telegram चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि Unacademy के ऑफलाइन सेंटर्स अब नई दिल्ली में, करोलबाग में एवं मुखर्जी नगर में आ चुके हैं। यदि आप upsc एग्जाम की तैयारी जो है ऑफलाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आप इन सेंटर्स को विजिट कर सकते हैं। करोलबाग में जो सेंटर है वहाँ पे दोस्तों अंग्रेजी माध्यम में आपके लिए कोर्सेज अवेलेबल करवाए जाते हैं उन अभ्यर्थियों के लिए जो कि 2025 या फिर 2026 की तैयारी कर रहे हैं। और मुखर्जी नगर में यही वाले कोर्सेज आपके लिए हिंदी माध्यम में अवेलेबल करवाए जाते हैं सेम 25 और 26 के अभ्यर्थियों के लिए। जो यहाँ पे प्राइजेज लिखे हुए हैं ये मार्केट से काफ़ी कम प्राइजेज हैं, 35% का डिस्काउंट आपको अवेलेबल करवाया जाएगा। और अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो सेंटर्स को विजिट कर सकते हैं, नीचे दिए गए फ़ोन नंबर्स पे फ़ोन कर सकते हैं, या फिर सबसे सिंपल तरीका है कि नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया जो काउंसलिंग फॉर्म है उसको भर दीजिए और हमारी टीम खुद से खुद आपको कनेक्ट करेगी, आपकी जो क्वेरी है उसको सॉल्व करवा देगी। ऑल्सो उत्तर प्रदेश के विद्यार्थियों के लिए हमारा एक नया सेंटर प्रयागराज में भी अब आ चुका है, जहां पर हम लोग कुछ स्पेशल कोर्सेज यूपी पीसीएस के लिए भी लेकर आए हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो इस सेंटर को भी विजिट कर सकते हैं। और अगेन कोई भी क्वेरी है तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के आप लोग काउंसलिंग फॉर्म को भर सकते हैं। ऑल राइट, सो जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में ही बताया कि India जो है वो पिछले छः सालों से नेट शुगर का एक्सपोर्टर रहा है, लेकिन अभी रिसेंटली India के द्वारा एक्सपोर्ट्स के ऊपर बैन लगा दिया गया था। एंड एक्सपोर्टर छोड़िए, India जो है प्रोड्यूसर में तो नंबर वन प्रोड्यूसर बन चुका है, इवन ब्राज़ील को भी हम लोग सरपास कर चुके हैं। लेकिन इस साल जो भारत के शुगर की हमारे क्रॉप की दशा है वो इस तरीके से बन चुकी है that we may even be forced to import in the following year, because यहाँ पे कई सारी जो प्रॉब्लम्स हैं वो चल रही हैं। क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं वन बाय वन करके आपको समझाता हूं। सबसे पहला प्रॉब्लम तो वेदर का प्रॉब्लम है। इस साल, सॉरी पिछले साल आपको मालूम होगा कि एल नीनो के जो कंडीशंस थे वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक पैदा हुए थे। कहा जा रहा था कि कई दशकों में इतनी खतरनाक एल नीनो नहीं देखी गई है, और जो कि हमें वाकई में देखने को मिली भी, because इस एल नीनो की वजह से जो कंडीशंस थे वो बहुत ज़्यादा ड्राई हो चुके थे। जो इलाके थे जहाँ पे महाराष्ट्र और कर्नाटका, जो कि India की टॉप शुगर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स में आती हैं, जो इलाकों में यहाँ पे शुगर उगाई जाती है, उन केन गोइंग ग्रोइंग डिस्ट्रिक्ट्स में 56% ऑफ नॉर्मल रेनफॉल देखने को मिली, और ये इतना वीक रेनफॉल इन इलाकों में पिछली बार 2018 में देखने को मिली थी। This is the primary reason कि यहाँ पर जो आपके शुगर केन का जो प्रोडक्शन है वो ऑटोमेटिकली कम हो गया। इनफैक्ट यही एक कारण था क्योंकि एल नीनो की वजह से ही बीच में जो शुगर प्राइसेस थे वो 13 ईयर हाई को टच कर चुके थे। ये कोई और नहीं बल्कि फूड एंड एग्रीकल्चरल एसोसिएशन का डेटा था जो कि सामने लाया गया था। सेकेंडली, India में महाराष्ट्र और कर्नाटका के केस में जो कल्टिवेटेड एरिया था वो काफ़ी ज़्यादा श्रिंक कर चुका था, जिसकी वजह से अगेन प्रॉब्लम वही है कि जितना कम आप शुगर केन कल्टिवेशन करेंगे उतना ही कम आपका अल्टीमेटली शुगर का प्रोडक्शन होने वाला है। तो एक तरफ रेनफॉल कम, दूसरी तरफ जो प्लांटिंग एरिया था ये भी कम हो चुका था। यहाँ पर आप देख पाएंगे महाराष्ट्र का ये कुछ डेटा सामने आया है जो कि बताता है कि 2024 का जो मार्केटिंग ईयर है, बाय द वे शुगर के केस में जो मार्केटिंग ईयर कंसिडर किया जाता है ये अक्टूबर से लेकर सितंबर तक किया जाता है। इसको एग्रीकल्चरल ईयर के साथ कंफ्यूज मत करिए, जो कि जुलाई से लेकर जून तक होता है, उसको एग्रीकल्चरल क्रॉप ईयर कहा जाता है। लेकिन शुगर के केस में जो मार्केटिंग ईयर होता है वो अक्टूबर से लेकर सितंबर तक माना जाता है। सो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि पिछले वर्षों की तुलना में ये 22 और ये 23 और ये अब एस्टिमेटेड आउटपुट महाराष्ट्र में बताया जा रहा है कि बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएगा आने वाला जो हमारा मार्केटिंग ईयर है। एग्जैक्ट नंबर्स की अगर हम बात करें तो जो पिछला वर्ष जो अभी गुजरा है सितंबर 2023, जहां पे हमारा पिछले वाला 22-23 वाला मार्केटिंग ईयर समाप्त हुआ, India के द्वारा जो टोटल प्रोडक्शन करी गई थी वो 33.1 million metric tons of sugar की प्रोडक्शन करी गई थी in the year which ended in September 2023। Now बताया ये जा रहा है कि अभी तक तो जो हमारी डिमांड थी वो इसके कंट्रोल में थी, क्योंकि अभी तक जो हमारी डिमांड थी वो 33.1 मिलियन मैट्रिक टन से काफ़ी कम थी, सो हमें कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है। लेकिन जो आने वाले साल हैं उनके लिए फोरकास्ट क्या सामने आ रहे हैं, आने वाला साल मतलब कि अब जो 23-24 है, मतलब अक्टूबर 2023 से लेके सितंबर 2024 तक दो तीन तरह के एस्टिमेट्स हमें देखने को मिले हैं। देखिए नंबर वन पे बताया जा रहा है कि जो बहुत सारे यहाँ पर फार्मर्स हैं, या तीन तरह के एस्टिमेट्स आपको देखने को मिलेंगे। जी हाँ, नंबर वन पे ये वाले जो फार्मर्स के द्वारा दिए गए एस्टिमेट्स हैं, इन्होंने बताया है कि हमें जो केन यील्ड्स हैं, मतलब शुगर केन की जो यील्ड है महाराष्ट्र और कर्नाटका में, वो बहुत ज़्यादा गिरती हुई देखने को मिली है। मतलब कि ये वाला जो आपका प्रोडक्शन है 33.1 मिलियन मैट्रिक टन से गिरते हुए 29 मिलियन टन तक हमें देखने को मिल सकता है। दूसरा एस्टिमेट जो कि आया है व्यापारियों की तरफ से सामने, उन्होंने बताया है कि following years output will be even weaker, और उनका ये कहना है कि ये 25 से 26.9 मिलियन टन के रेंज में भी घूम सकता है। एंड नंबर थ्री जो कि बहुत ही रिलायबल सोर्स है, that is the ISMA, Indian sugar mills association, उन्होंने बोला है कि 23-24 का जो मार्केटिंग ईयर है इसमें जो शुगर का प्रोडक्शन है वो 31.7 मिलियन टन पर आ सकता है। अगेन देखिए, जो भी नंबर सामने आए हैं वो इस साल के जो पिछला साल गुजरा है उसकी प्रोडक्शन से कम ही बता रहे हैं। And the problem over here is not just कि प्रोडक्शन डिप होने वाली है दोस्तों, डिमांड बढ़ने वाली है। एटलीस्ट 5% से हमारी जो डिमांड है वो बढ़ने वाली है। एंड साथ में इथेनॉल की भी जो हमारी डिमांड है वो भी बहुत बढ़ रही है, और सरकार के द्वारा इथेनॉल की तरफ डाइवर्जन को लेकर भी बहुत ज़्यादा प्रेशर बनाया जा रहा है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम और भी ज़्यादा संगीन और भी ज़्यादा गंभीर हो सकती है। इन्हीं नंबर्स की वजह से कहा जा रहा है कि शुगर की जो हमारी डिमांड वर्सेस सप्लाई का जो मिसमैच है वो और ज़्यादा बिगड़ सकता है। इसका सबसे बड़ा इंपैक्ट क्या होगा? ऑब्वियसली इंपोर्ट तो हमें करना ही पड़ेगा, लेकिन अब इंपोर्ट के साथ प्रॉब्लम्स आएंगी। प्रॉब्लम्स क्या आएंगी? अगर आप देखेंगे तो दुनिया भर में जो शुगर के दाम चलते हैं वो India से बहुत ज़्यादा चलते हैं। ऑलमोस्ट 30 टू 35% का हमें हाइक देखने को मिलता है।
India में जो वाइट शुगर ट्रेड करती है वो दोस्तों thirty nine thousand rupees पर टन पे करती है। किलोग्राम का हिसाब लगा लें तो थर्टी नाइन रुपीज़ पर केजी के हिसाब से ये वाइट शुगर ट्रेड करती है। उसके बाद आपको आपकी नज़दीकी मार्केट्स में, आपके नज़दीकी किराने के स्टोर में बयालीस तिरालीस रुपये तक में मिल जाती है। लेकिन अगर आप वेस्टर्न मार्केट्स की बात करें तो वहाँ पर यही वाली जो शुगर है ये आपको fifty to fifty one rupees पर केजी में ट्रेड करती है। अब अंदाज़ा लगाइए उसको फिर आप इंपोर्ट करेंगे India में तो उसके ऊपर फिर से कुछ कॉस्ट का एडिशन होगा, दो तीन रुपये कॉस्ट बढ़ जाती है बिकॉज डिस्ट्रीब्यूटर प्रॉफिट, उसके बाद रिटेलर प्रॉफिट वगैरह वगैरह बहुत सारी चीज़ें बढ़ जाती हैं। तो अप्रॉक्सीमेटली 53-54 रुपीज़ तक प्राइस बढ़ सकता है। This can be a very very big challenge because sugar जो है एक ऐसी चीज़ है जो कि India में जिसकी मास कंजम्पशन होती है। तो ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम हम लोग फेस करने वाले हैं अगर हमारी शुगर की जो एक प्रोडक्शन है वो नहीं बढ़ती है। एंड द क्वेश्चन कि India ने डिस्पाइट नोइंग कि हमारे पास जो है बहुत प्रॉब्लम्स हैं, केन्या और नेपाल को एक्सपोर्ट क्यों किया, इसका जवाब एज सच ऑफिशियली नहीं दिया गया था। केन्या को लेकर तो केवल बताया गया था कि शायद करेंगे, लेकिन एग्जैक्टली किया है कि नहीं किया है डेटा सामने नहीं आया है। लेकिन नेपाल को तो किया गया था। उसमें इंटरेस्टिंग चीज़ क्या थी कि नेपाल ने डिमांड करी थी सिक्सटी थाउजेंड टन्स की, लेकिन India ने पच्चीस हज़ार टन्स यहाँ पे एक्सपोर्ट किया था। पॉसिबली कहा जा रहा है कि शायद स्ट्रेटेजिक रीजंस की वजह से India के द्वारा नेपाल और केन्या को चुना गया था कि इवन दो एक्सपोर्ट बैन है लेकिन हम लोग आपको एक्सपोर्ट करने वाले हैं, बिकॉज केन्या भारत का काफ़ी अच्छा एलाय बन चुका है इन अफ्रीका, और नेपाल आपको मालूम है कि हमारा पड़ोसी देश है, पुराना ट्रेड पार्टनर भी है, तो इसीलिए शायद उन ट्रेड रिलेशंस को बनाए रखने के लिए ये वाला कदम यहाँ पे लिया गया हो। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं दोस्तों, डेफिनेटली बताएं इस हमें इस कमेंट सेक्शन में। Before I end the session बताना चाहूँगा कि Unacademy के ऑफलाइन सेंटर्स में free demo classes, one on one mentorship, magazine, library, wifi access, ये सभी चीज़ें आपको मुफ्त में मिलती हैं। अगर फिर भी आपको क्वेरी है तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में जो गूगल फॉर्म है उसको भरना बिल्कुल ना भूलिएगा। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.